जय हिंद साथियों, अगर आप मुख्यमंत्री kanya sumangala yojana के लिए आवेदन कर रहे हैं तो दोस्तों सबसे पहले इस वीडियो को आपको देखना है। अगर आप किसी भी प्रकार का करेक्शन करना चाहते हैं फॉर्म में तो वो भी मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त संदीप और स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब channel help by Sandeep में। दोस्तों ये जो पेज है इस पेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा करके इस फॉर्म को जो लिंक है उस पर क्लिक करके इस पेज पर आ जाएंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपका जो पहले से आपने जो रजिस्ट्रेशन किया हुआ है उसका रजिस्ट्रेशन आईडी यहाँ पर लिखना है और पासवर्ड लिखना है। दोस्तों अगर आपने रजिस्ट्रेशन करना नहीं सीखा है तो मेरी जो वीडियो है उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आवेदन वहाँ से आप सीख सकते हैं कि कैसे करते हैं। तो जो आपकी डब्ल्यू आर से स्टार्ट होती है रजिस्ट्रेशन आईडी, वो उसको फिलअप करना है और कैप्चा डाल करके इसको सबमिट कर देना है। जैसे ही सबमिट करेंगे तब आपके सामने एक नेक्स्ट पेज कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। इस पेज में जितने भी आपने अपने बच्चों को ऐड किया हुआ है उतने ही रजिस्ट्रेशन आ जाएंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि इसमें एलिजिबिलिटी है दो चाइल्ड के ऊपर, यानी कि दो चाइल्ड आपके हैं, या तो दोनों गर्ल्स हों या फिर एक बॉय और एक गर्ल हो, तो अब आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अन्यथा आपको टाइम वेस्ट ही जाएगा आपका अगर आप इस फॉर्म को भरते हैं तो। तो दोस्तों इस प्रकार से देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर आ गए हैं और यहाँ पर दो चाइल्ड अवेलेबल है। तो इसमें से जिस किसी का भी आपको फॉर्म भरना है तब उस पर क्लिक करना होगा। अब बात कर लेते हैं करेक्शन की। तो करेक्शन अगर आपको करना है अपने खाते में, यानी कि आपका अपना जो अकाउंट है वो चेंज करना है, तब दोस्तों आपको क्या करना होगा, चेंज बैंक अकाउंट डिटेल्स दिया हुआ है प्रोफाइल में जा करके, तब आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने एक पेज ओपन होगा। वहाँ पर जाकर के आप पूरी डिटेल्स उसको चेंज कर सकते हैं। ध्यान रहे, जब भी आप अपना अकाउंट चेंज कर रहे हैं उस समय पर किसी भी प्रकार के नाम में वगैरह में आपको गलती नहीं करनी है। यदि अकाउंट नंबर देते समय भी किसी प्रकार की कोई दिक्कत हो जाती है तब आपका जो पेमेंट है वो रुक जाएगा, पेमेंट नहीं आएगा। तो दोस्तों इस चीज़ को आपको ध्यान रखने रख लेना है और बड़ी ही केयर के साथ में इस फॉर्म को आपको सबमिट कर लेना है। तो दोस्तों लास्ट में मैं बताऊंगा कि किस प्रकार से आप ये जो अकाउंट है वो चेंज कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो आवेदन है यानी कि जो स्टेज है बच्चे की वो हम कैसे करेंगे। तो जो बच्चा जिसकी भी आपको फॉर्म भरना है, आवेदन करना है, तो उस पर क्लिक करेंगे रजिस्ट्रेशन नंबर पर, तो ये फॉर्म आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें फर्स्ट स्टेज और सेकंड स्टेज नॉट एलिजिबल है, यानी कि इसका टाइम जा चुका है, अब आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते। लेकिन थर्ड, फोर्थ और 5th stage जो है उसमें एलिजिबिलिटी शो कर रहा है, तो यहाँ पर आप एलिजिबिलिटी के लिए बिल्कुल तैयार हैं। तो दोस्तों अगर कक्षा एक में बच्चे ने प्रवेश किया है, यानी कि कक्षा एक में प्रवेश के बाद, तब आपको एलिजिबिलिटी शो करेगी। कक्षा छः में प्रवेश के बाद यानी कि क्लास सिक्स के बाद आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और उसके बाद कक्षा नौ के बाद इस फॉर्म को भर सकते हैं जो 5th stage है। ठीक है, अब मान लीजिए आपने कक्षा एक में प्रवेश के बाद फॉर्म भर दिया है, भरने के बाद में आप उस फॉर्म को एडिट करना चाहते हैं, तो ये आप देख सकते हैं बराबर में एडिट का जो एप्लीकेशन दिया हुआ है कि एडिट एप्लीकेशन, इस बटन पर आपको क्लिक करना होगा सिंपली, और वहाँ पर जो भी चीज़ें आप चेंज करना चाहते हैं बड़े ही आसानी से आप कर पाएंगे। तो यहाँ पर क्या है, अभी हमने फॉर्म तो भरा नहीं है तो इसलिए हम एडिट भी नहीं कर पाएंगे। तो मैं सबसे पहले बता देता हूँ कि मान लीजिए आप 4th stage का फॉर्म भरना चाहते हैं या 3rd stage का फॉर्म भरना चाहते हैं, तो सभी के लिए चीज़ें बराबर मांगी गई हैं इन 5th stage में या 6th stage में। तो दोस्तों हम फिर 4th stage के लिए फॉर्म भर रहे हैं तो क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर आ जाएगा कि वेरीफाई रजिस्ट्रेशन नंबर। तो रजिस्ट्रेशन नंबर में कुछ नहीं करना है आपको, सिंपली आपको चेक कर लेना है कि हाँ हमारी जो चीज़ें हैं वो सही सही भरी हुई हैं। ठीक है, तो ग्राम पंचायत वगैरह ब्लॉक वगैरह वो सब चीज़ देख करके यहाँ पर चेक मार्क लगा करके अपडेट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप अपडेट पर क्लिक कर देंगे तब ये पूरा का पूरा फॉर्म जो है वो अपडेट हो जाएगा और ये सक्सेस का मैसेज भी आपको शो करा देगा। अब फॉर्म आपके सामने आ गया है और फॉर्म खुल भी चुका है। तो पूरा फॉर्म आपको एज it is रहने देना है, क्योंकि इसमें आप कुछ भी सुधार अभी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जो नाम वगैरह है वो सब आपको केयरफुली पहले से ही सही रखना है। ठीक है, अब नीचे जा कर के जो वर्तमान पता है वह भी एज इट इज रहेगा। अब नीचे जाते हैं, नीचे जाने के बाद में ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है कि लिखा हुआ है कि क्या आप रजिस्ट्रेशन के समय दिए गए बैंक खाता विवरण के साथ जारी रखना चाहते हैं, तब यस कर दीजिए, अगर नहीं रखना चाहते तो नो कर दीजिए। हमने यस रखा है, तो जैसे ही आप यस रखेंगे तो जितनी भी हमारी बैंक डिटेल पहले से दी हुई है तो वह डिटेल आ जाएगी। अगर मैं नो कर देता हूँ तो देखिए, अगर मैं इस ऑप्शन पर क्लिक कर दूँ नो के, तो ये जो पूरा का पूरा जो नीचे फॉर्म दिया है ये आपको नए जारी रखने के लिए आ जाएगा और यह कहेगा कि आप अपने जो बैंक विवरण बदलने बदले बिना ये फॉर्म जो है आप सबमिट नहीं कर सकते। इसलिए बैंक खाता विवरण बदलने के लिए आपको मेन्यू में जाना होगा और वहाँ पर जो प्रोफाइल का ऑप्शन है वहाँ पर जा कर के ये जो प्रोफाइल का ऑप्शन आप देख सकते हैं चाइल्ड थर्ड के बराबर में, तो यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं और क्लिक करने के बाद में ही खाता आपको चेंज कर लेना है। तो दोस्तों खाता चेंज करने के लिए मैं पहले भी कह चुका हूँ कि वीडियो के लास्ट में ही मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले जब हम फॉर्म भर रहे हैं तो नीचे जाना है और नीचे जा कर के आप देख सकते हैं कि किस किस तरह के आपको डॉक्यूमेंट्स, यानी कि इसमें फॉर्म को ज़्यादा नहीं भरना है, बहुत ही कम। तो सबसे पहले विद्यालय का नाम। अब विद्यालय के नाम में जिस विद्यालय में भी एडमिशन यानी कि आपका बच्चा अध्ययनरत है या आप पढ़ाई कर रहे हैं, तब उसमें आपको ये नेम ऑफ स्कूल देना है। हो सकता है ये वीडियो कोई बच्चा देख रहा है जो कि इस फॉर्म को भरना चाहता है, क्योंकि 9th या ग्रेजुएट बच्चा भी इस फॉर्म को भर सकता है खुद से और खुद का अकाउंट नंबर भी लगा सकता है। ठीक है, तो विद्यालय का पता आपको देना होगा, यानी कि एड्रेस ऑफ स्कूल। उसके बाद में आपका स्कूल सरकारी है तो राजकीय, अर्ध सरकारी है तो सरकार द्वारा सहायता प्राप्त, मान्य प्राप्त यानी कि प्राइवेट है तो मान्यता प्राप्त पर आपको क्लिक कर लेना है। मान लीजिए मान्य प्राप्त हमने सेलेक्ट कर लिया है। तो स्कूल का एक कोड होता है दोस्तों, यदि है तो आप स्कूल कोड दीजिए, सरकारी स्कूल है तो यू डायस कोड दिया होता है तो यू डायस कोड दे दीजिएगा। ठीक है, उसके बाद प्रवेश की तिथि और अंतिम तिथि आपको नहीं मांगी जाएगी, तो आपको भरनी भी नहीं है, नहीं आप भर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि जो भी आप प्रमाण पत्र दे रहे हैं, तो जैसे फ़ोटो है, परिवार के साथ फ़ोटो है, तो उसमें आप जे पी ई जी या png दे सकते हैं। अगर आप अपने फ़ोटो को बदलना नहीं आता है कि png में या jpg में कैसे बदलें, तो उसके लिए भी वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं और सीख सकते हैं। ठीक है, तो png यानी कि फ़ोटो का जो आकार है 10 से 50 के बी और जो पीडीएफ फाइल है दोस्तों उसका आकार 50 से 100 के बी होना चाहिए। तो बालिका का फ़ोटो लगेगा इसमें, परिवार के साथ बालिकाओं का संयुक्त फ़ोटो आपको अपलोड करना होगा। अब दोस्तों ये एफिडेविट मांगा जा रहा है, तो जहाँ से आपने एलिजिबिलिटी के लिए क्लिक किया है उसी के बराबर में दिया हुआ है ऑप्शन, मैं आपको दिखा देता हूँ, कुछ इस प्रकार से है। तो ये यहाँ पर जो आपका एफिडेविट है इसको डाउनलोड कर लेना है हिंदी में, ठीक है, और आपको दस रुपये के स्टाम्प पेपर पे बनवा लेना है। ये आप तहसील में जा कर के करा सकते हैं, ठीक है। तो नोटरी वकील द्वारा वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद में कक्षा छः में प्रवेश का प्रमाण पत्र आपका पीडीएफ में चाहिए, तो पीजी पीडीएफ आपका पचास से हंड्रेड के बी के बीच में होना चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सरकारी स्कूल के मामले में प्रधानाचार्य द्वारा वेरीफाई चलेगा और सहायता प्राप्त या अन्य मान्य प्राप्त में बीईओ द्वारा प्रमाणन, यानी कि उनके द्वारा वेरिफिकेशन चाहिए बीईओ के द्वारा, ठीक है। तो उस फाइल को आप चूज़ करके अपलोड कर दीजिए। उसके बाद आधार कार्ड की स्कैन की गई कॉपी पीडीएफ में, उसके बाद माँ की पहचान का विवरण भी पीडीएफ में देना होगा। उसके बाद पिता की पहचान का विवरण मांगेगा, तो ये देख सकते हैं कि इसमें कोई भी आप आधार कार्ड दे दीजिए। उसके बाद में अधिवास यानी कि स्थायी पता, आपका मूल निवास जो है, जो आपने मूल निवास बनवाया है आप, आपने अपना, तो उसके लिए ही आपको आधार कार्ड भी दे सकते हैं या मूल निवास भी आप दे सकते हैं, दोनों में से कोई भी चीज़ आपकी चल जाएगी। और I agree पर सबमिट करने के बाद इस फॉर्म को सबमिट कर देना है। जैसे ही फॉर्म सबमिट कर देंगे, पूरा का पूरा जो फॉर्म है ये पूरा सबमिट हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों दोबारा से मैं एक चीज़ आपसे कहना चाहता हूँ, फॉर्म भरते समय आपको किसी भी प्रकार की कोई भी गलती नहीं करनी करनी है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं करेक्शन की। तो दोस्तों करेक्शन करने के लिए मैंने जैसे आपको बताया था कि वीडियो के लास्ट में हम बताऊंगा। तो दोस्तों हम जाते हैं प्रोफाइल पर, तो प्रोफाइल पर देख लीजिए दोस्तों, यहाँ एडिट का ऑप्शन अभी नहीं आ रहा है क्योंकि हमने हमने फॉर्म अभी पूरा सबमिट नहीं किया है। और ये देख सकते हैं डाउनलोड एफिडेविट का जो ऑप्शन है ये भी दिया हुआ है। तो मैं दोबारा से आपको दिखा रहा हूँ जिससे ताकि आपको कोई भी गलती ना हो। तो शपथ पत्र जो है हिंदी में ही आपको डाउनलोड कर लेना है। अब दोस्तों मैं आपको प्रोफाइल में जा कर के दिखा देता हूँ कि किस तरह से आप अपने फॉर्म को एडिट करेंगे। अब एडिट में दोस्तों केवल आप अपना खाता संख्या चेंज कर सकते हैं, तो खाता संख्या ही आपको चेंज करनी होगी। तो मैं वापस जाता हूं और प्रोफाइल पर क्लिक करूंगा और चेंज बैंक अकाउंट डिटेल्स इस पर मैं क्लिक करूंगा। यहाँ से आप चेंज पासवर्ड भी कर सकते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पर आ जाएगा अपडेट बैंक डिटेल्स, बैंक का विवरण अपडेट करें। तो दिया हुआ है कि दोस्तों कृपया खाता धारक का नाम और उसी व्यक्ति का खाता नंबर प्रदान करें जिसके लिए आप फॉर्म भर रहे हैं, यानी कि माता पिता अपने दे सकते हैं और बच्चा भी अपने लिए जो है अपना खाता दे सकता है। तो किसी भी तरह का आप किसी दूसरे का अकाउंट नंबर ना दीजिए। अगर ऐसा करते हैं तब दोस्तों आपका जो पेमेंट है वो अटक जाएगा और आपकी जो फाइल है वो रिजेक्ट हो जाएगी। तो देख सकते हैं यहाँ दिया हुआ है कि ऑल बैंक डिटेल्स। तो दोस्तों ये बैंक डिटेल्स पूरी खुली हुई है। यहाँ पर जैसे बिजनौर ऑप्शन दिया हुआ है तो इसको आपको चेंज कर लेना है एक बार। बिजनौर के अलावा कोई और आप डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद फिर अपना जो डिस्ट्रिक्ट है उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा तो फॉर्म प्रॉपरली खुल जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों जैसे हमने नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक किया तो ये पूरा भरा हुआ आएगा। यहाँ केवल जो अकाउंट होल्डर है उसका नहीं नाम आप चेंज कर पाएंगे। तो मैं दोनों चीज़ें आपको बता रहा हूँ। उसके बाद में आपको जो बैंक पासबुक है उसकी पीडीएफ भी अपलोड करनी होगी। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो भी आप इसको फॉर्म को सबमिट नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों जैसे ऑल डिटेल्स पर हम गए और यहाँ हमारा जो डिस्ट्रिक्ट है उसको हम चेंज करेंगे। तो देखिए किस प्रकार से हम चेंज करेंगे। ये हमारा सेलेक्ट डिस्ट्रिक्ट है, तो सेलेक्ट डिस्ट्रिक्ट पर मैं आपको क्लिक कर दे रहा हूँ। ये मैं कोई अदर डिस्ट्रिक्ट मैंने बदायूँ जैसे सेलेक्ट किया। उसके बाद मैं फिर दोबारा वही डिस्ट्रिक्ट ले रहा हूँ जिस डिस्ट्रिक्ट के मान लीजिए ये फाइल है। ठीक है, उसके बाद में सारे बैंक आ जाएंगे। इन बैंक में से जो भी आपका बैंक हो उसको सेलेक्ट कर लीजिए। IFSC code, bank details, address और अकाउंट नंबर आप चेंज बड़े ही आराम से कर पाएंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपने पूर्ण फॉर्म को करेक्शन भी कर सकते हैं, अप्लाई भी कर सकते हैं। बशर्ते यही है कि आप ध्यानपूर्वक फॉर्म को अप्लाई कीजिए। ठीक है, तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो थोड़ा लंबी हो, हो गया है, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। धन्यवाद।